नमस्कार, Devbhoomi IAS Academy के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज का मेरा विशेष टॉपिक होगा नोबेल पुरस्कार 2024 और उससे संबंधित कंप्लीट डिटेल वीडियो आपके सामने रख रहा हूं मैं। इसमें हम नोबेल पुरस्कार 2024 और 23 की भी यहाँ पर डिटेल होगा और इसके अलावा नोबेल पुरस्कार से संबंधित जो जो भी प्रश्न बनने की संभावना रहती है वो सब आपके सामने रख देता हूँ। तो चलिए शुरुआत करता हूँ इस वीडियो की। पहले थोड़ा सा नोबेल पुरस्कार का इतिहास कैसा रहा है, ये मेरे नंबर्स हैं Devbhoomi IAS Academy, और किसी को भी इससे संबंधित कोई प्रॉब्लम अगर होती है तो आप डायरेक्ट मेरे से बात कर सकते हैं। और दूसरी बात, अब हमारे मंथली वीडियोज़ आपके सामने रहते ही हैं। और तीसरी, जो लोग बार-बार मेरे को फ़ोन करते रहते हैं कि आपकी बुक का अपडेट कब होने वाला है, तो ये नवंबर फर्स्ट वीक या नवंबर 10 तक इसका अपडेट आपके सामने आ जाएगा। मेरी बुक का ऑल इन वन Uttarakhand पर जो लिखी हुई है बुक है उसका अपडेट होना है। चलिए शुरुआत करता हूँ नोबेल पुरस्कार के बारे में। सबसे पहले नोबेल पुरस्कार किसके नाम पर दिए गए, उनका नाम है अल्फ्रेड Nobel. पूरा डिटेल यहाँ पर मैंने कहा था होगा। तो सबसे पहले क्या उनके बारे में क्यों क्या थे, तो स्वीडन के रहने वाले थे, रसायनिक इंजीनियर, उद्योगपति अल्फ्रेड Nobel की याद में दिया जाता है इन पुरस्कार को। और दूसरा, नोबेल पुरस्कार की स्थापना किसने की है, तो स्वीडन के वैज्ञानिक अल्फ्रेड बर्नहार्ड Nobel, ये इनका पूरा नाम भी है कंप्लीट। इन्होंने 1901 में इसकी शुरुआत की थी। जब उन्होंने डायनामाइट की खोज की तो उन्हें काफ़ी चिंता हुई कि इसका दुरुपयोग ज़्यादा होगा उपयोग करने के बजाय, तो हुआ भी ऐसा ही। तो इस संदर्भ में उन्होंने अपनी वसीयतनामे में अपनी जो संपूर्ण संपत्ति थी उसके, उसको यानी ऐसे लोग जिन्होंने अपना संपूर्ण जीवन विज्ञान के क्षेत्र में दिया है और उन लोगों को दिए जाने की घोषणा की थी। तो सबसे पहले अल्फ्रेड Nobel का पूरा नाम है अल्फ्रेड बर्नहार्ड Nobel, ठीक है। कहाँ के रहने वाले थे, तो स्वीडन के रहने वाले थे। 1901 में इसकी शुरुआत हुई और अल्फ्रेड Nobel का जन्म 1833 में, 1833 में स्वीडन के शहर स्टॉकहोम में हुआ था। इसकी कैपिटल भी आज की डेट में। और ये हैं अल्फ्रेड Nobel जिनकी बात हम कर रहे हैं। और 1867 में डायनामाइट की खोज की थी उन्होंने, ठीक है। तो डायनामाइट की खोज के बाद इन सब चीज़ों की शुरुआत हुई है। अपनी वसीयत में उन्होंने आदेश दिया था कि सबसे योग्य व्यक्ति, ये उनका स्टेटमेंट है यहां पर, सबसे योग्य व्यक्ति चाहे वह स्कैंडिनेवियन हो या ना, पुरस्कार प्राप्त करेगा। उनके द्वारा छोड़े गए धन पर मिलने वाला ब्याज उन व्यक्तियों के बीच वार्षिक रूप से बांटा जाएगा जिन्होंने विज्ञान, साहित्य, शांति और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान दिया हो। मतलब जो भी था, हालांकि अर्थशास्त्र का पुरस्कार तो बाद में शुरू हुआ था। तो मूलतः शुरुआत में नोबेल पुरस्कार छह क्षेत्रों में नहीं मिलता था, केवल पांच क्षेत्र में। मूलतः नोबेल पुरस्कार कितने क्षेत्रों में दिया जाता था, तो पांच विषयों में, लेकिन आज की डेट में टोटल छह विषय हैं इसमें। एक बार फिर से इसका डिटेल आ रहा है। अर्थशास्त्र का जो प्रश्न आया था कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में Nobel तो बाद में शुरू हुआ था, तो अर्थशास्त्र के लिए पुरस्कार स्वेरिजेस रिक्स बैंक, स्विट्जरलैंड का स्वीडिश बैंक द्वारा अपनी तीन सौवीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में 1968 में आरंभ किया गया था, मतलब घोषित किया गया था, और 1969 में नाइन में पहली बार इसे दिया गया था। मतलब इसकी घोषणा हुई थी 1968 में, मतलब इसे हम घोषणा कह सकते हो। अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की घोषणा कब हुई? तो उन्नीस सौ अड़सठ में, ठीक है, और 1969 में पहली बार इसे प्रदान किया गया था। वैसे सामान्यतः नोबेल पुरस्कार की शुरुआत 1901 में हुई है, लेकिन अर्थशास्त्र के नोबेल पुरस्कार की घोषणा 1968 में हुई है और पहली बार कब दिया गया? तो 1969 में, ठीक है। इस दिन इस समय क्या था? तो स्वीडिश बैंक द्वारा अपनी तीन सौवीं वर्षगांठ के अवसर पर इसे दिया जाएगा। अर्थशास्त्र में नोबेल स्मृति पुरस्कार भी कहा जाता है, इसे कह रहे हैं। और नोबेल पुरस्कार एक उल्लेखनीय सम्मान है और व्यक्तियों को उनके गहन अध्ययन के क्षेत्र में अद्भुत योग्यता के लिए या योगदान के लिए दिया जाता है। और आज की डेट में नोबेल पुरस्कार के छह क्षेत्र हैं। किन छह क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया जा रहा है, एक बार इसकी लिस्ट आपके सामने रखते हैं। चिकित्सा, भौतिकी यानी फिजिक्स, चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार सबसे पहले दिया जाता है, भौतिकी, रसायन, केमिस्ट्री, साहित्य, लिटरेचर, शांति और अर्थशास्त्र, ठीक है। ये तीन सॉरी छह क्षेत्र हैं जिसमें अर्थशास्त्र सबसे लास्ट में हुआ था। और सबसे पहले कौन सा पुरस्कार दिया जाता है नोबेलों में? तो वो होगा चिकित्सा का नोबेल पुरस्कार, ठीक है, सबसे पहले दिया जाता है। एक दूसरी बात की नोबेल पुरस्कार देने वाली संस्था कौन कौन सी है, तो इसके लिए भी हमने यहाँ पर संस्थाओं का नाम लिखा है। तो Royal Swedish Academy of Science, जो साइंस के नोबेल पुरस्कार सामान्य दे दिया, हालांकि इसमें शांति भी शामिल, सॉरी साहित्य अर्थशास्त्र भी होगा, लेकिन फिर भी जो जो अलग अलग संस्थाएं वहाँ पर हैं, मेनली नोबेल पुरस्कार देने वाली संस्था अगर सबसे ज़्यादा जो नोबेल पुरस्कार दे रही है अभी वर्तमान वो है Royal Swedish Academy of Science, ठीक है। अच्छा, उसके अलावा अलग अलग जैसे चिकित्सा का नोबेल कौन देता है, अलग से चिकित्सा का नोबेल दे रहा है कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट की नोबेल एजेंसी असेंबली देती है इसको, ठीक है। तो कैरोलिंस्का इंस्टीट्यूट की नोबेल एजेंसी। और शांति का नोबेल पुरस्कार पूछे तो नॉर्वेजियन नोबेल समिति देती है इसको, मतलब नॉर्वे की संसद देती है नॉर्वेजियन नोबेल समिति। और नोबेल पुरस्कार की राशि वर्तमान में 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर, लगभग 8.1 करोड़ है। ये इन्हीं का डिवीजन होता है जितने लोगों को नोबेल पुरस्कार दिया जाता है। और अब तक कुछ थो, थोड़ा नोबेल का इतिहास है, अब तक केवल दो बार मृत व्यक्तियों को यह पुरस्कार दिया जाता है। वैसे नोबेल पुरस्कार मृत व्यक्तियों को नहीं दिया जाता है, लेकिन पहले ऐसा कुछ नहीं था, केवल दो बार मृत व्यक्तियों को यह पुरस्कार दिया गया। मतलब मरने के बाद नोबेल पुरस्कार केवल दो व्यक्तियों को दिया गया अभी तक। उनके नाम आपके सामने रख रहा हूं। सबसे पहला नाम है एरी एक्सेल कार्ल फर्ल्डट, पहला नाम है एरी एक्सेल कार्ल फर्ल्डट, 1931 में इनको दिया गया था। और दूसरी बार दिया गया था संयुक्त राष्ट्र संघ के महासचिव डैग हैमरशोल्ड को 1961 में। ये दो बड़े नाम हैं जिनको मरणोपरांत Nobel मिलने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। बाद में उन्नीस सौ नाइनटीन सेवेंटी फोर में नियम बना दिया गया कि मरणोपरांत किसी भी व्यक्ति को नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाएगा। ठीक है, तो नोबेल पुरस्कार का अपना महत्व है, विश्व स्तर पर सबसे बड़ा पुरस्कार इसे माना जाता है। सामान्यतः अक्टूबर में इसकी घोषणा होती है और 10 दिसंबर को विश्व मानवाधिकार दिवस के दिन इसे प्रदान किया जाता है। तो बहुत बड़ी सारी संस्थाएं यहाँ पर थी। अच्छा, और क्या इसके बारे में कुछ खास बातें? अब तक International Committee of Red Cross, Red Cross हम जानते ही हैं, इस संस्था को शांति का नोबेल पुरस्कार 3 बार दिया जा चुका है। ठीक है, 1917 फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के दौरान, दूसरा सेकंड वर्ल्ड वॉर के दौरान 1944 में, और तीसरी बार उन्नीस सौ तिरसठ में जब इसकी स्थापना के 100 साल हो गए थे, मतलब 1863 में इसकी स्थापना हुई थी। किसकी? रेड क्रॉस सोसाइटी की। तो ये 3 बार Nobel का शांति पुरस्कार जीतने वाली संस्था है। अच्छा, कुछ और खास विशेष पहलू, सर विलियम हेनरी ब्रैग ने अपने बेटे विलियम एल ब्रैग के साथ भौतिकी का नोबेल पुरस्कार 1980 में प्राप्त किया। यानी दोनों पिता पुत्र को एक साथ Nobel मिला है 1980 में, हेनरी ब्रैग और उनके बेटे विलियम एल ब्रैग को एक साथ फिजिक्स का नोबेल पुरस्कार। ठीक है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग फैक्ट थे यहाँ पर। चलिए और भी कुछ होंगे तो उन्हें हम लोग कवर करेंगे। फिलहाल यहाँ पर क्रम और पूरा वर्ष 2024 के नोबेल पुरस्कार जिसकी लिस्ट हमें चाहिए थी, और उसके अलावा प्राप्तकर्ता देश मतलब किस देश के लोग हैं वो और उनके नाम, विषय यानी किस सब्जेक्ट पर मिला है, वर्ष 2023 के भी यहाँ पर नाम लिखे हुए हैं। अगर आपके पास 24 की लिस्ट है तो आपके पास 23 की लिस्ट भी होनी चाहिए। ठीक है, कंपैरिजन भी होगा और पता भी चल जाएगा। तो सबसे पहला नाम फि-, फिलियोलॉजी मेडिसिन यानी चिकित्सा कहते हैं हम जिसको, सबसे पहला पुरस्कार यही दिया भी जाता है। तो ये इस बार मिला है विक्टर एम्ब्रोस और गैरी रूकुन, अमेरिकी है दोनों, तो इनको इस बार चिकित्सा का Nobel मिला है। क्या योगदान है? माइक्रो आरएनए, डीएनए आरएनए आपको पता ही है, माइक्रो आरएनए की खोज और जीन विनियमन में इसकी भूमिका के लिए। एक तो माइक्रो आरएनए की खोज में इन्होंने योगदान दिया है और दूसरा जीन विनियमन, जेनेटिक विनियमन में इनकी भूमिका के लिए इन्हें पुरस्कार दिया गया है। एक बार कुछ और अगर इसके बारे में यहाँ पर है तो। अच्छा, ये दो नाम थे हमारे पास, अमेरिकी है दोनों। अच्छा, पिछली बार यानी 2023 की जो चिकित्सा का Nobel मिला था वो है डू वीसमैन, अमेरिकी है, और कैटालिन कारिको हंगरी के। तो पिछली 2023 का भी आंकड़ा मैंने यहाँ पर रखना है, लेकिन मेनली आपको ये दो नाम रखने हैं, दोनों अमेरिकी है और इस बार चिकित्सा का Nobel लिया है। बहुत इंपॉर्टेंट होगा आपके लिए ये माइक्रो आरएनए की खोज और जीन विनियमन की भूमिका के लिए। चलिए आगे बढ़ता हूँ। पहला Nobel आपको मिल चुका है अब यहाँ पर, ठीक है। अब आप दूसरे का इंतजार हो रहा है, ये है सेकंड पेज, फिजिक्स भौतिकी का नोबेल पुरस्कार इस बार किन्हें मिला हुआ है?
जॉन हॉपफील्ड अमेरिकी और जेफरी हिंटन कनाडा, ये दो बड़े नाम इस बार भौतिकी का Nobel लेने वाले। क्या योगदान है? कृत्रिम तंत्रिका नेटवर्क के साथ मशीन लर्निंग को सक्षम करने वाली आधारभूत खोजों और आविष्कारों के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट होगा ये कृत्रिम तंत्रिका नेटवर्क, ठीक है, और उसके साथ मशीन लर्निंग को सक्षम करने वाले आधारभूत खोजों और आविष्कारों के लिए। और पिछली बार यानी 2023 के मिला था पियरे एगोस्टिनी फ्रांस के, फेरेन क्रांच हंगरी के और एनी एल हुइलियर फ्रांस के। तो ये 2023 का मामला था, ठीक है। साथ में हम लोग वो आंकड़े भी रख देना ताकि कोई डाउट ना हो, और खासकर कंप्लीट आंकड़ा पूरी डिटेल के साथ हो, तो जो नए स्टूडेंट मतलब जो पहली बार तैयारी में के लिए अपने को प्रिपेयर कर रहे हैं तो उनको एक कंप्लीट डाटा मिल जाए तो वो सबसे बेस्ट होता है, क्योंकि और उन्हें बार बार कन्फ्यूजन नहीं होता है इन चीज़ों का। इस वजह से बहुत कोशिश की जाती कि सिस्टमेटिक तरीके से प्रेजेंट किया जाए। चलिए आगे बढ़ता हूँ। केमिस्ट्री रसायन विज्ञान का Nobel इस बार बड़े नाम डेविड बेकर अमेरिकी हैं और डेमिस हसबिस ब्रिटेन के और अमेरिकी में रहते हैं, ब्रिटिश अमेरिकी, ठीक है, और जॉन जंपर अमेरिकी। ये तीन बड़े नाम थे इस बार केमिस्ट्री में। कंप्यूटेशनल प्रोटीन डिजाइन के लिए तथा प्रोटीन की संरचना की भविष्यवाणी करने के लिए, तो ये इंपॉर्टेंट था इनका योगदान जो है कंप्यूटेशनल प्रोटीन डिजाइन और प्रोटीन की संरचना की भविष्यवाणी के लिए। 2023 के मोगी जी बावेंडी फ्रांस के, लई इवरूस अमेरिकी और एलेक्सी एल एकिमो रूस की। तो साथ में ये भी हमने आंकड़े रखे हुए हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट जो, जो Nobel होते हैं वो ये होते हैं शांति और साहित्य का। शांति और साहित्य का नोबेल पुरस्कार 2023 के भी आंकड़े आपको क्लियर होने चाहिए, ठीक है। और भारत में जितने भी शांति के लिए नोबेल पुरस्कार मिलेंगे उनकी लिस्ट भी आपके सामने होनी चाहिए और साहित्य की भी, ठीक है। तो ये है चौथा नाम साहित्य का नोबेल पुरस्कार। इस बार जिनको मिला हुआ है हान कांग, ठीक है, दक्षिण कोरिया की लेखिका है, साउथ कोरिया यानी एशिया की साहित्य में पहली महिला है एशियाई, है ना, पहली एशिया की महिला है जिन्हें साहित्य में ये अवार्ड मिला है, साहित्य का नोबेल पुरस्कार। और दक्षिण कोरिया की संपूर्ण काव्यात्मक नाटकों और गद्य के लिए, उनके संपूर्ण योगदान के लिए जितना भी उन्होंने काव्यात्मक नाटक और गद्य लिखे हैं। और पिछली बार ये पुरस्कार मिला था जान फासे को, नॉर्वे के थे वो। अच्छा, शांति का नोबेल पुरस्कार जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हाईलाइट रहता है वो है इस बार निहोन हिंडाक्यो, इंपॉर्टेंट हो गए, जापानी संगठन है। वही जापानी संगठन जब हिरोशिमा और नागासाकी में बम विस्फोट हो गया था और उसके परिणाम स्वरूप जो जापान में उसका प्रभाव हुआ था और आज तक भी वो लोग उससे उबर नहीं पा रहे हैं, उन लोगों के बीच काम करने के लिए, और उन्हीं लोगों में से एक जिन्होंने संगठन बना रहा है, है ना, वो जापानी संगठन जिन्हें शांति का नोबेल पुरस्कार इस बार मिला हुआ है, वो एक महत्वपूर्ण प्रश्न आपके लिए हुआ। और इस बार क्या है योगदान? परमाणु हथियारों से मुक्त विश्व बनाने के लिए। तो अब जिस प्रकार जापान को इसका दुष्परिणाम भुगतना पड़ा है, और ये संगठन ये संकेत दे रहा है कि विश्व स्तर पर परमाणु हथियारों के जो युद्ध हो रहे हैं उसका क्या दुष्परिणाम होता है, तो ये महत्वपूर्ण योगदान है इसका। और पिछली बार ये पुरस्कार मिला है नरगेस मोहम्मद ईरान, ठीक है, ये आपको बताइए नाम। ये थे वो पांच नाम। और लास्ट नाम है छठा, अर्थशास्त्र Economics का नोबेल पुरस्कार। इस बार जो नाम आ रहे हैं वो डेरोन एस मोगलू, तुर्की, तुर्की अमेरिकी है, अमेरिका में रहते हैं, तुर्की के हैं। अच्छा, दूसरा साइमन जॉनसन, ब्रिटिश अमेरिकी है, ये भी अमेरिका में रहते हैं, ब्रिटिश है। और जेम्स ए रॉबिन्सन, ये भी अमेरिकी है, मतलब अमेरिका में रहते हैं अभी। ये तीन नाम थे इस बार अर्थशास्त्र में। और क्या था योगदान? राष्ट्रों के बीच समृद्धि में अंतर और शोध के लिए। तो जो अलग-अलग टाइप के राष्ट्र हैं, तृतीय विश्व के देश हैं, विकसित और विकासशील देश, उनके बीच जो प्रॉस्पेरिटी है, समृद्धि और समृद्धि यानी ग्रोथ एंड प्रॉस्पेरिटी, उनके बीच क्या डिफरेंसेज हैं उसके लिए, और उनके बीच जो शोध है, रिसर्च है, डिस्कवरी है, उसके लिए इनको योगदान मिला है। और पिछली बार क्लाउडिया गोल्डन अमेरिकी, इनको मिला था। और कुछ और खास तथ्य जो आपके सामने रखने मैंने Nobel के संबंधित, शांति में सबसे कम उम्र में Nobel विजेता है मलाला यूसुफजई, 2014 का मिला था, 17 वर्ष की आयु में मात्र इन्हें मिला था, ठीक है। और Nobel प्राप्त करने वाले पहले एशियाई की बात करूंगा तो रविन्द्रनाथ टैगोर तो 1913 में गीतांजलि के लिए इन्हें मिला था। Nobel प्राप्तकर्ता प्रथम भारतीय महिला की बात की जाए तो मदर टेरेसा 1979 में, ठीक है। और मैरी क्यूरी को भौतिकी में Nobel 1903 में मिला था और रसायन में, यानी दो सब्जेक्ट में Nobel एक ही को, वो मैरी क्यूरी है 1903 में भौतिकी में यानी फिजिक्स में, और 1911 में रसायन में। अपने आप में एक रिकॉर्ड है, ठीक है। चलिए और कुछ खास बात है। अब वो नाम, वो लिस्ट जो सारे भारतीय हैं और इन्हें नोबेल पुरस्कार कब मिला, किस क्षेत्र के लिए मिला, वो सब लिस्ट आपके सामने रख देता हूं। ये कंप्लीट लिस्ट आपको क्लियर होनी चाहिए। सबसे पहला नाम रविन्द्रनाथ टैगोर, आर एन टैगोर हैं। साहित्य का Nobel मिला था इन्हें और 1913 में गीतांजलि के लिए मिला था इन्हें, गीतांजलि, ठीक है, ये सबको पता है। दूसरा बड़ा नाम है सीवी रमन, ठीक है, रमन इफेक्ट के लिए, रमन प्रभाव के लिए भौतिकी फिजिक्स का Nobel मिला था 1930 में, रमन प्रभाव की खोज करने के लिए, रमन इफेक्ट ये साइंस में होता है, ठीक है। दूसरा, तीसरा बड़ा नाम है हरगोविंद खुराना, ठीक है, चिकित्सा का Nobel मिला था जेनेटिक्स, और 1968 का यहां पर है, और जेनेटिक्स के लिए, जेनेटिक्स, ठीक है, तो इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट है मदर टेरेसा, शांति का नोबेल पुरस्कार भारत की तरफ से पहली महिला भी है 1979 का। और नेक्स्ट पांचवा सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, भौतिकी चंद्रशेखर सीमा की खोज के लिए 1983 का। इन्होंने चंद्रशेखर सीमा की खोज की है या उसके बारे में बता रखा है, चंद्रशेखर सीमा।
ठीक है, तो एक ऐसी ब्रह्मांड में स्थित एक ऐसी सीमा, मैंने अपना संपूर्ण जीवन तारों की खोज और अध्ययन के लिए लगाया था और अलग-अलग प्रकार के तारों के बारे में बताया था, किस प्रकार तारों की मृत्यु हो जाती है, और उसी में एक चंद्रशेखर सीमा का उल्लेख किया था। और चंद्रशेखर सीमा पार कर दी जाए अगर तो एक ब्लैक होल का क्षेत्र हो जाता है जिसमें कोई भी वस्तु, कोई भी पिंड, कोई आकाशीय पिंड अगर जाता है तो फिर बच के वापस नहीं आ पाता। उसके एक्सप्लेन किया था, इसी के लिए इन्हें चंद्रशेखर सीमा के लिए मिला हुआ था यह अवार्ड। चलिए आगे बढ़ता हूँ। नेक्स्ट नाम है अमर्त्य सेन, अर्थशास्त्र कल्याणकारी वेलफेयर Economics के लिए उन्नीस सौ अठानवे में कल्याणकारी अर्थशास्त्र के लिए मिला था इन्हें, कल्याणकारी अर्थशास्त्र। ठीक है, नेक्स्ट नाम है वी एस नायपाल, साहित्य लेखन के लिए 2001 का। वेंकट रमण रामकृष्ण रसायन का 2009 का, और कैलाश सत्यार्थी शांति का नोबेल पुरस्कार 2014 में मलाला यूसुफजई के साथ। और फिर दसवां नंबर है अभिजीत बनर्जी, अर्थशास्त्र का Nobel 2019। ठीक है, तो ये थी नोबेल पुरस्कारों की लिस्ट। तो ये था नोबेल पुरस्कार 2023 और 24 की कंप्लीट लिस्ट, किसको किस विषय में मिला और भारत में जितने भी लोगों को नोबेल पुरस्कार अब तक मिला है, किस फील्ड में कब, वो सारी लिस्ट आपके सामने, और नोबेल पुरस्कारों से जो खास खास फैक्ट बन सकता था वो आपके सामने रख दिया। क्लास को समाप्त करता हूँ यहीं पर। आज की क्लास समाप्त हुई। जय हिंद, जय Uttarakhand.